दोस्तों, बदलते मौसम में चुखान खासी होना एक सामान बिमारी हो जाती है जो की हमारे घर के बच्चों को सबसे जादा प्रभावित करती है तो दोस्तो ऐसे में चाहिए हम एक ऐसा प्रोड़क्ट जो हमारी पूरी फैमिली की इम्मून सिस्टम को बूश्ट कर सके यानि की बहतर बना सके तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम इसी विशाय पर चर्चा करेंगे साथी साथ मैं आपको ये भी बता दू कि ये जो प्रोड़क्ट है ये ना की सिर्फ आपका इम्मून सिस्टम बढ़ाता है बल्कि ये जोडों के अकड़क में भी बहुत ज़्यादा फायदेवन होता है तो क्या है इसकी पूरी जानकारी जानने के लिए वीडियो में अंतर तक बने रहे ताकि आपको इसकी पूरी से पूरी जानकारी मिल सके तो बिना किसी देरी के बिना किसी इंट्रो के इस वीडियो को स्टार्ट करते है लेट्स बीगिन तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सिबचर का हलुआ गी का वार के बारे में जो जोडों के दर्द में एहम भूमिकानी बाते हैं यदि आपके घर में कोई भुजूर्ग है तो ये उनके लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन साबित हो सकता है इसके त्रिक दोस्तों सिबचर का हलुआ घी का वार आपके यादास्त को बहतर बनाए रखने में भी मदद करता है साथी साथ दोस्तों इस घी का वार के सेवन से सरीर में दर्द, जोडों में दर्द, शरीर में अकडन, खाशी, खराश, अस्थमा, कफ और पाचन क्रिया को बहतर बनाए रखने में भी मदद करता है और दोस्तों मैं एक चीज और किलियर करना चाहता हूँ कि यह जो प्रोड़क्ट है यह एक हर्वल प्रोड़क्ट है जिसके आपको कोई भी साइट फ्रिक्स देखने को नहीं मिलेंगे इसके अलावा दोस्तों इसका इस्तमाल जो है गठिया के इलाज में भी किया जाता है यह सिबजर हलवा घी कावार आपके ब्लेड सर्कुलेशन को बहतर बनाता है और गठिया की कारण होने वाले दर्द में आराम पहुचाता है और दोस्तो इसका इस्तमाल साइटिका में भी किया जाता है साथी साथ दोस्तो सिबजर घीकावार में एंटियोक्सिडेंट पाये जाते हैं जो की तोचा में नमी बनाये रखने का कार करते हैं एंड दोस्तो इसके regular इस्तमाल से आप कई स्वास्ते समस्याओं से खुद को बचा सकते हैं तो दोस्तो अगर हम बात करें इनके डोज की तो एक adult वेक्टी को ये 12-25 ग्राम तक दिन में 2 बार यानि की सुभा साम देने की सलाध दी जाती है जिसे दूद के साथ खाना होता है अगर वहीं हम बात करें बच्चों की तो बच्चों को आप 5 ग्राम सुभा साम दूद के साथ दे सकते हैं इन दोस्तो इस प्रोड़क की पूरी जानकारी के लिए आपको जो अपनी स्क्रीन पर नंबर दिख रहे हैं आप वहां से भी बात करकर इसकी पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं यदि आप इससे पर्चेस करना चाहते हैं तो पीछे जो आपको वेबसाइट्स दिख रही हैं आप वहां से भी जाके इस पर्चेस कर सकते हैं तो दोस्तो यह थी पूरी जानकारी सिबजर हलवा घी कावार की कैसी लगी आपको कोमेंट सक्सम में जरूर लिखेगा अगर आपको कुछ डाउट या कोरीज है तो वो भी आप मुझे बेजज़क पूछ सकते हैं मैं उसका रेपलाई आपको जरूर दे दूँगा तो आज की इस नॉलिज़वल वीडियो में दोस्तों इतना ही अगर मेरा इस वीडियो आपको पसंद आता है तो उसको एक थमसब जरूर करिएगा एंड मेरे चैनल पर नए है तो ऐसे ही नॉलिज़वल कंटेंट के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं मैं मिलता हूँ आपको फिर किसी नए वीडियो में एक इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए बी हैपी, बी हल्दी, लव यू इंडिया